शोया कीमा बनाने के लिए हम कड़ाई में या पैन में डिएड़ बड़ा चममच ओईल लेंगे जिसमें एक चममच जीरा डालेंगे एकदम फाइनली चॉप किया हुआ हम इसमें गार्लिक एट करेंगे जितना आप एट करना चाहें कर सकते हैं और अगर आप गार्लिक नहीं तो इसकिप भी कर सकते हैं, तो हरी मिर्च भी चॉप करके इसमें एड करेंगे, हलका सा कुक करेंगे, और अब हम इसमें डालेंगे जिंजर जूलियन्स, यानि अदरक को मैंने थोड़े लंबे पीसिज में कट कर लिया है, इस तरह से जूलियन्स में, जब यह मुह में आते ह कशिप करने हैं, जिन को चॉप कर लिया है, वो टमाता डालेंगे, बारीन चॉप किया हूँ इसमें अदी शूप ख RICH चॉप किया हूँ ही, अपिसमें डाला एंगे शिंबला मिर्च, मैंने शिंबला मिर्च, अख bell leuk, तो उन जोप सिभितार हें, इन को बहुत ही अच्छी तेस्ट के अकॉर्डिंग लेना है कश्मीरी लाल मिर्च पॉडर हारी मिर्च भी डाली है तो मैंने रेट चिली थोड़ी कम एड़ की है धनिया पॉडर गरम मसाला हल्दी और इसमें हम डालेंगी एक चम्मच पाव भाजी मसाला सभी मसाले एड़ करने के बाद इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करना है और कुक करना है अच्छे फ्लेवर के लिए हमने यहां पे कस्तूरी मेथी भी एड़ कर दी है तो हाई फ्लेम पे इनको कुक होने देते हैं सोया बीन को मैंने भीगो के रख दिया है यह इस तरह से कोर्सली चर्ण भी मार्केट में मिलता है अगर इस तरह से आपको नहीं मिलता है तो आप सोया बीन के जो बड़ी आती है वो ले सकते हैं उसको पानी में भीगो दें उसके बाद आप उसको मिक्सी में चर्ण कर लें नहीं तो आप सोयाबीन की बढ़ियों को पानी में भीगो दें, उसके बाद जो पानी है वो निकाल लें, और बाद में उसको मिक्सी में चंड कर लें, अब हम इसमें एट कर रहे हैं टमाटर का पेस्ट, टमाटर को मैंने बहुत अच्छी तरह से कुक करके रख लिया है तो यह एकदम गरम पानी है, आधा कप पानी इसमें एट कर दिया है, सभी चीज़े अच्छी तरह से कुक हो चुकी है, इसी तरह से हाई फ्लेम पे इसे कुक करते रहना है, थोड़ा सा इसमें चाट मसाला एट करेंगे, चाट मसाला नहीं है, तो आप ड्राइ मैंगो पॉ करेंगे, और इसे अच्छी तरह से कुक होने देंगे, यह देखिए, यह कुक हो चुकी है, सभी चीज़े, अब हम इसमें थोड़ा सा हराधनिया एट करेंगे, अब हम इसमें सोया बीन एट कर देंगे, इसका जितना भी पानी है, आपको पूरी तरह से निकाल लेना है, मै इतना भी एक्स्ट्रा पानी है, उसको निकाल ले, पहले इनको मसाले के साथ अच्छी तरह से कोट कर लेते हैं, अब हम इसमें पानी डालेंगे, लगभग डेड़ कप पानी हमें डालना है, क्योंकि यह बहुत जल्दी ड्राय हो जाता है, तो इसलिए मैंने डेड़ कप प इस बटर कर डालेंगे, यह ऑप्शनल है, अगर आप बटर एड नहीं करना चाहते तो यह एकदम आप स्किप कर सकते हैं, इसे डालना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, पस टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैंने थोड़ा सा बटर भी इसमें डाला है, अब हमें इसे हाई फ्ल तो हाफ लेमन का जूज मैंने यहाँ पर लिया है, अब यह बनकी एकदम तयार है, इसको सर्फ करेंगे, सर्फ करने से पहले तोड़ा सा हरा धनिया इसके ओपर और डाल देंगे, और अब यह सर्फ करने के लिए एकदम तयार है, वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइक, शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, थैंक यू सो मच पर वाचिए, बाबाए,